अलिगर के सारसॉल इस्थित कांशी राम आवास में किराय के फ्लैट में रहने वाली एक महिला को पड़ोस में रहने वाल एक परिवार ने घर में घुसकर पीट-पीट कर मार डाला कई घंटे बाद जब पती घर लोटा उसे खून से लटपत पड़ी देखा तो शोर मचा कर अन्य लोगों को बुलाए महिला की बिटाई करने वाली महिला और उसके तीन बच्चे फरार हो गए घटना के पीछे पानी भनने का विवाद था मृतका के पती ने थाना बना दीवी में चार नामजद लोगों के विरुद धत्या का आरूप लगाती हो नामजद मुकदमा अन्य लोगों की मार्पीट से एक महिला की मौत हो गई पती की रिपोर्ट पर शिगाया दाजकर फरारारूपियों की तलाश की जा रही है सब पानी के विबाद में किसी महिला का उत्या हुई है कहां का क्या मामजद आ है दिनाग चौबिस दो उनिस को ठाना बना देवी शेतन में काशिराम अवास को बापुधाम सोसाइटी है वहां पर एक महिला का कुछ रथियों से जगडा हुआ है तो संगीता नाम की महिला उनके लड़ाई जगडे के वज़े से उनके वित्यों होने के सूचना सामगे हुए इस पर उनके पती द्वारा दी गई तह्रीर पर एफाई आर दर्ज की गई दो पहर में ये सूचना ही थी कि सुबाव और विक्ती जब वापस आया है गर के तो उसने अपनी पत्नी को उ पाया है और इस पर जब उनके आसपास के लोगों से मतलब पूछा है तो उन्होंने बताया है कि उसकी तीन-चाल नित्ति उसलाई सब्ड़ा हुआ थे हैं फिलहाल ये विक्ती फरार है इनकी तलाश की जा रही है उज़त से लकावाई की गई गटना हुई तुर्जिस मही आदमी है यहां जिसने उनका मडर किया है तो यहीं रहते हैं किस चीस से फांसिल हुई पहले उनके साथ मार पटाई तो जिन पर इन्होंने मडर किया नहीं कोई नहीं नहीं कोई नहीं नाम जनती हैं और भी कोई शामिल था नहीं को अनिता आपके सामनी हो रहा था यह सब हाँ और छोरी को नाम सानी और बाब गर्वाली को बता है तो किरन दें